हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का गुरुमंति इस्टूट में आज मिस्टाइक करने वाले बोड़ एक्जाम 2020 के लिए आज बहुत ही महत्पूँ टॉपिक लिए आज हमने सेंटर आइडिया आज हम पोयम दात्रिव ब्यूटी का सेंटर आइडिया कराने वाले हैं तो कौन से हैं? यह किस के द्वारा कंपोल्ट की गई है और लिखी गई है किस के द्वारा रचित की गई है तो यह थॉमस क्रिव ठीक है? C-A-R-E-W इसको क्या बोलेंगे? थॉमस क्रिव ठीक है? इस पोयम का सेंटर आइडिया बहुत ही प्यारे से बर्ड़ों में हम तो बोलेंगे नहीं, कभी का मतलब पेपर तक तो बोल नहीं नहीं है, हमें पोयम लेके dirayक को लोलेंगे किमिनृ पोयम, थ dare duvet उसके निचे ब्लेग पहने के लिखो इसको ब्लेग से लिख लिखी तो इसको इसको ब्लेक से लिख्तेर ना,thought-वामस क्रिव लिखने के बाद कविता या यह है, पोयम किसके दौरा कंपोस्ट की गई है? तॉमस क्रीव के दऌरा लिखी गई है, तॉमस क्रीव के दौरा रचित की गई है. अब उसके बाद में अगले लाइन में क्या लिखना है आपको? in this poem हर किसी में यहीं लगाना कोई भी संट्राइड ए हो in this poem the poet भाई किसी भी कभिता में किसी ना किसी कभी ने कुछ तो कहा होगा किसी ना किसी टॉपिक के बारे में जो टॉपिक का नाम होता है कोई ना कोई टॉपिक तो उठाया होगा वही चीज आपको इसमें बताने है यहाँ पर क्या चीज है देखो नाम से ही पता चलना है क्या true beauty true beauty का मतलब सची सुन्दरता सची सुन्दरता क्यों सी होती है आप से पूछा जाए कि सची सुन्दरता क्या होती है तो आप क्या बताओगे उसे यह बताओगे जो हमाई चरित्र की सुन्दरता है वो कभी कम नहीं होती है इसी के बारे में कभी ने लेखा और यही आपका सेंटर आइडिया होगा तो देखेगा सबसे पहले हमें क्या लेख रहा है इस पोएम में कभी ने क्या करा है ठेक, दा पोवेट. प्रैज. ब्यूटी ओफ करेक्टर. यानि कि चरितृ की सुंदरता की क्या करता है? कुभी इस कॉयम में कभी चरित्र की सुंदरता का वरणन करता है. Murray कि प्रेसंशा करता है. अगौले. it is true beauty यह कैसी है? यही सच्ची सुंदरता होती है यही वास्तिविक सुंदर होता है आगे देखेगा it involves love and loyalty इसके अंदर क्या चीज़ involve है? involve मैंने कि इसके अंदर पाये जाती है इसके अंदर घुली हुई है इसमे यहापर क्या बोलेंगे? इसमे love यानि कि प्यार और प्यार की जाए बोलेंगे हापर प्रेम क्या? प्रेम और यह loyalty यानि कि समर्पन इसमें क्या है? प्यार और समर्पन यानि कि विश्वास ठीक है? तो यह हापर क्या सब दिल बोलेंगे? प्रेम और विश्वास यानि समर्पन गुला हुआ है, इसके अंदर इसमें क्या चीज़ होती है, त्रू ब्यूटी में क्या है, आपका प्यार और समर्पड है, it has nothing to do with physical charms, मतलब it has nothing, यानि कुछ भी नहीं है, यानि कि इसका do में, यहाँ पर इसका मतलब यह है, कि इसका physical charm, यानि फिजिकल चार्म की जगह पर क्या beauty, यानि B-E-A-U-T-Y, इसको भी चोड़ सकते हो आप, इसका physical beauty से कोई भी सम्मंध नहीं है, कोई भी लेना देना नहीं है, कि इसका इससे कोई मतलब नहीं है, यानि कि it has nothing to do with physical beauty, यानि इसका physical, यानि कि physical को लेना देना नहीं है, इसका कोई मतलब नहीं है, कि इसका true beauty का, true beauty वह ले तो चरित्र की सुंदरता का physical beauty, यानि सारदिक सुंदरता से कोई लेना देना नहीं है, देखेगो फिजीकल व्यूटी विकम्स लेस यानि फिजीकल व्यूटी कम हो जाती है कब कम हो जाती है लेस यानि कम हो जाती है एजटा टाइम पास यानि कि समय बीतने के साथ टाइम पास होने के साथ फिजीकल व्यूटी यानि कि जो आपकी सारविक सुन्दरता है वो कम हो जाती है ठीक है लेकिन जो चरित की सुन्दरता है वो कभी कम नहीं होती है यह बाद आप रखना तो इसमें क्या है फिजीकल ब्यूटी विकम्स लैस एज टाइम पास यानि फिजीकल ब्यूटी समय के साथ कम हो जाती है, समय बीतने के साथ या time pass होने के साथ कम हो जाती है. अब दिखेगा, love based on physical beauty, जो प्रेम physical beauty पर based होता है, last a very short time, last यानि टिकता है, इसका मतलब क्या है आप है? टिकता है, बोलते हैं ने long lasting, everlasting, तो वहीं आप है, last का मतलब क्या है, टिकना, यानि टिकता है, तो यानि कि जो प्यार physical beauty यानि सारीक सुंदरता पर बेश्ड होता है, उस पर आधारित होता है, वह ज्यादा समय के लिए नहीं टिकता है, यानि कि long समय के लिए, यानि छोटे समय के लिए टिकता है, ज्यादा समय के लिए नहीं टिकता है, तो इसको लिए क्या बोलेंगा, बहुत छोटे समय के लिए टिकता है, तो love based on physical beauty lasts a very short time, यानि कि छोट, बहुत कम समय के लिए टिकता है, जो प्रेम सारीक सुंदरता पर based होता है, आधारित होता है, वह है, बहुत कम समय के लिए टिकता है, in other words, अथे हम दूसरे सब्दों में, we can say that, दूसरे सब्दों में हम कह सकते हैं कि love is only based on the purity of character, यानि कि जो प्यार होता है, जो आपका प्रेम होता है, is only केवल based होता है, कि इस पर purity of character, यानि कि चरित्री की पवित्रता पर क्या होता है, निर्वर होता है, उस पर based होता है, तो जो प्यार होता है, यानि कि जो सच्चा प्यार होता है, वो किसी पर based होता है, सच्चा प्यार आपकी purity of character यानि कि आपके चरित्र की पवित्रता पर निर्वर होता है पवित्रता पर आधारित होता है आगे बढ़ते हैं good thoughts यानि कि आपके अच्छे विचार and or good wishes ही वोले तो मंगल कावनाएं सुब कावनाएं आपको जिसके साथ जो व्यक्ति के विचार अच्छे नहीं होंगे जिस व्यक्ति के यानि कि सोच अच्छी नहीं होगी तो उसके पास उसका मलब true beauty कैसे होगी ठीक है आप मलब देहने में तो बहुत सुंदर हो लेकिन आपके विचार बहुत तो आप उसको सुंदर नहीं बोलोगे आप चाहे देखने में काले हो लेकिन आपके विचार बहुत अच्छे हैं तो आपको बोला जाएगा एक तम आपके पास में क्या है true beauty है ठीक है फिजिकल चार्म जो आपकी सारे सुंदर था एक समय के बाद में फिकी पड़ जाएग होएं आपका यह सरीर है अब जो है और मैयानी कि आपका 20 साल 20 से 30 साल के बीच में जो आपका सार सरीर है क्या वो 80 80 साल से 70 यानि 70 80 80 के हो जाओए तब भी ऐसा दिखेगा नहीं न यह कम हो जाएगा लेकिन आपके जो विचार है वह आपके आज भी ऐसे हैं आपके मनने के वाद भी रहेंगे अब हैं 70 साल 80 साल में हमेसा रहेंगे तो मतलब क्या है कि आपको अच्छे काम करने चाहिए जिसके अच्छे होंगे वो अलग होगा जिसके विचार अच्छे नहीं होगे वो अलग होगा तो विचारों से अलग बनता है विचारों से आजमी इंसान बनता है ठीक है वाकी कहे जाने के लिए तो सभी मनस से कहे जाते तो उसी तरीके से आपको क्या करना है इस को कविता साथ बदल जाती है, अर्था समय के साथ कम हो जाती है समय के साथ नच्ट हो जाती है लेकिन यहां पर है indulgen and sure beauty here इस मुंधू ख़्रेक्टर की संथरता खो यानि आपके चरित्र की संथरता को उसी के वारे में आपको यहां पर क्या चीज़ लिखना कभी प्रसंसा करता है, it is true beauty or वास्तिविक संदर्था या नि सच्ची संदर्था है आगे इन्वाल्स, यानि कि इसमें पाए जाते हैं, इसमें गुले हुए हैं, इसमें हैं, क्या है प्यार और समर्पन, प्यारोव एंड लोयल्टी, इसमें प्यारोव शमर्पन इसमें प्यारों सवल्पन होता है it has nothing to do with physical beauty इसका सारिक सुन्दरता से कोई लियना देना नहीं है पीजिकल सुन्दरता कम हो जाती है ऐज टाइम पाज जैसे सम्हें बीतने के साथ शारी कविपने के साथ सारी को जाती है लाट्स निलत एक भட निलत unfair wear Oo संदर पर जगता है आँ जो प्यार आपके फिजिकल व्यूटी पर बेशी बोद्य पर यानि कि जो प्रैम है, वो केवल आपकी चरित्र की पभित्रता पर बेश्ड होता है, आधारित होता है, गुड थौट, अच्छे विचार, एंड और, गुड विशिज, गुड विशिज बोले तो आपके सुव कामना है, मंगल कामना है, आर इस एंटिया यानि कि आवेशक हो होती है, तो इसके साथ में ये आपका सेंटर आइडिया होप का बहुत अच्छे से समझ गए होंगे, समझ पा रहे हों, तो आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, और वीडियो को में दोस्तों के साथ सेयर करिएगा, और हमको बताइएगा, यदि अच्छी नहीं